Hello everybody, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English educator. So let's begin with the part 2 of our book Flamingo के Chapter नंबर 3 deep water. आपने अगर मेरा Chapter नंबर 3 का पार्ट 1 देखा होगा तो उसमें आपने देखा होगा कि हमने क्या कवर किया है। जो Chapter 3 deep water है उसका हमने फर्स्ट पार्ट कवर किया और जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से जो हमारे ऑथर है विलियम डगलस, उनको डर बैठ जाता है दिल में, वो भी किसका? पानी का डर। क्यों? क्योंकि जब वो बहुत छोटे थे तो उनके फादर के साथ वो बीच पर गए थे और बीच में गए तो एक बड़ी सी वेव ने उनको हिट किया। फिर उन्होंने थोड़ा डर को अपने ख़त्म करने की कोशिश करी और उन्होंने टेन टू इलेवन ईयर्स में एक स्विमिंग पूल में स्विमिंग सीखने का ट्राई किया, लेकिन वहाँ पर भी उनके साथ एक मिस हैपनिंग हो गई, मिस एडवेंचर हो गया। एक बड़े से 18 इयर्स के बच्चे ने उनको पानी में धक्का दे दिया और ऑलमोस्ट वो पानी में डूब गए थे और उनकी डेथ होने वाली थी। उनकी किसी तरह से जान बची, कोई उनको बाहर निकाल के आया, लेकिन उस दिन के बाद से उनके दिल में बहुत बुरी तरीके से डर बैठ गया था। और किसका डर? पानी का। इस वजह से उनकी सारी फिशिंग ट्रिप्स, वाटरफॉल पे जाने की ट्रिप्स, जो भी ट्रिप्स थी सब रुइन होती थी, सब बर्बाद हो जाती थी इस डर की वजह से। फिर फाइनली उन्होंने डिसाइड किया 1 अक्टूबर को कि चलो मैं एक स्विमिंग इंस्ट्रक्टर हायर करता हूँ और उससे स्विमिंग सीखता हूँ। उन्होंने अक्टूबर में डिसाइड किया और अप्रैल में फाइनली वो परफेक्ट स्विमर बन गए और इतने बिग स्विमर बन गए कि उन्होंने अकेले स्विमिंग पूल की जो पूरी लेंथ होती है, यानी जहाँ से पूरा एक चक्कर लगा के स्टार्ट किया था वहीं तक आप आ पहुँचो, तो इतना उन्होंने कर लिया अकेले। लेकिन फिर भी उन्हें लगता है कि शायद अब भी मुझ में कुछ इनकम्प्लीट है, शायद कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर अब भी है, क्योंकि अब स्विमिंग इंस्ट्रक्टर नहीं है, उनको अकेले स्विमिंग करनी है। पूल में तो उन्होंने अकेले कर लिया, लेकिन फिर भी उन्हें लग रहा था कि कहीं ना कहीं मुझ में कुछ इनकम्प्लीट है। अब क्या इनकम्प्लीट है? Let's continue with our part 2। Tiny vestiges of the old terror would return. Vestiges का मतलब क्या है? ट्रेसेस, वो कुछ छाप। तो जब भी वो पानी में जाते थे, अब तो इंस्ट्रक्टर नहीं थे, अब वो स्विमिंग तो कर लेते थे पर अकेले रहते थे, तो फिर भी कहीं ना कहीं वो पुराना डर जो था, जो छाप थे, जो ट्रेसेस थे उस पुराने डर के, वो वापस लौट कर आ जाते थे। But now I could frown and say to that terror, trying to scare me, हाँ, well, here's you look, here's you look. तो क्या करते थे वो, जब स्विमिंग करते थे वो क्या करते थे, वो सोचते थे कि डर आ रहा है उनके पास, और डर क्या कह रहा है, उनको और आके डरा रहा है, तो वो फ्राउन करते थे, यानी कि ऐसा चेहरा बनाते थे और डर से अपने मन में कहते थे अच्छा तुम मुझे डराने आए हो तो देखो लो मैं स्विमिंग कर रहा हूँ। और इस तरीके से वो डर को भगाते थे और आगे कंटिन्यू करते थे स्विमिंग करना। And off I go for another length of the pool. This went until July. और ये जो चीज़ थी कब तक चली? जुलाई तक। अक्टूबर में उन्होंने स्टार्ट करी थी इंस्ट्रक्टर से स्विमिंग सीखना, अप्रैल तक सीख गए थे और अप्रैल के बाद से जुलाई तक कंटिन्यूसली अकेले किसमें स्विम करते थे? स्विमिंग पूल में ही।
But I was still not satisfied. अब भी कहीं ना कहीं जो ऑथर, जो हमारे विलियम है राइटर, वो सेटिस्फाइड नहीं थे, उनको कुछ ना कुछ इनकम्प्लीट लग रहा था। I was not sure that all the terror had left, so I went to the Lake Wentworth in New Hampshire, dived off a dock at Triggs Island and swam 2 miles across the lake. तो उन्होंने क्या सोचा कि अभी भी कहीं ना कहीं डर खाली ख़त्म नहीं हुआ है मेरा। स्विमिंग पूल में तो वो अकेले स्विम कर लेते थे, तो उन्होंने सोचा मैं कहाँ जाऊँगा, लेक वेंटवर्थ, एक तालाब में जाऊँगा, और जो कि ये तालाब कहाँ है, न्यू हैम्पशायर नाम की जगह पर है ये लेक। तो उन्होंने कहा मैं इस तालाब में, इस लेक में जब तक अकेले स्विम नहीं करूँगा मेरा डर खत्म नहीं होगा। तो बस वो लेक के पास में ट्रिग्स आइलैंड था, एक टापू था, इस टापू पे चढ़े और इस लेक में उन्होंने क्या किया, डाइव किया, यानी कि जंप किया। फिर 2 माइल्स यानी 2 मील तक उन्होंने स्विम करते करते आगे बढ़े across the lake Stanpac island. तो बेसिकली क्या था, मान लीजिए ये जो पूरा लेक है ये क्या है, ये पूरा लेक है लेक वेंटवर्थ, और इस लेक में 2 टापू थे, 2 आइलैंड थे। एक मान लीजिए आइलैंड ये है और दूसरा मान लीजिए आइलैंड ये है। तो ये जो फर्स्ट आइलैंड है वो ट्रिग्स आइलैंड है, ओके, और जो सेकंड आइलैंड है वो है स्टैम्पैक्ट आइलैंड, ओके। तो क्या किया यहाँ पर विलियम ने, विलियम ने लेक वेंटवर्थ के ट्रिग्स आइलैंड पे गए, यहाँ से खड़े होके उन्होंने डाइव मारी नीचे की तरफ, 2 माइल्स यानी पूरा 2 मील तक स्विम करके कहाँ पहुंच गए, स्टैम्पैक्ट आइलैंड पे पहुंच गए, जो कि सेकेंड आइलैंड है लेक वेंटवर्थ में। I swam the crawl, breast stroke, side stroke and back stroke. और ये जो उन्होंने 2 माइल्स ट्रिग्स आइलैंड से लेके स्टैम्पैक्ट आइलैंड तक जो पूरा स्विम करके आए, इसमें उन्होंने हर वो इंपॉर्टेंट ट्रिक, हर वो इंपॉर्टेंट स्ट्रोक यूज कर लिया जो स्विमिंग में होता है। पहली होती है क्रॉल स्ट्रोक, जब आप आगे की तरफ क्रॉल करते हो तो ये जो है आपकी क्रॉल स्ट्रोक है। फिर सेकंड है आपकी ब्रेस्ट स्ट्रोक, यानी इसमें आप अपनी पेट के बल सीधे की तरफ जाते हो इस तरीके से, तो this is your breast stroke. फिर आती है आपकी साइड स्ट्रोक, यानी कि आप स्विम कर रहे हो और अपने हैंड साइडवेज लेते जा रहे हो कुछ इस तरीके से, ओके। फिर उसके बाद आती है आपकी बैक स्ट्रोक। बैक स्ट्रोक यानी कि जब आप उल्टे लेटे हो, यानी कि आपका फेस जो है ऊपर आसमान की तरफ फेस कर रहे हो और आप ऊपर की तरफ पैर इस तरीके से, अ, अपने हाथ इस तरीके से उल्टे, अ, एंटी क्लॉकवाइज घुमा के इस तरीके से स्विम कर रहे हो। So these are different kind of strokes जो कि स्विमिंग में यूज होते हैं। तो यहाँ से इस आइलैंड से इस आइलैंड पे आने के लिए उन्होंने इन सारे स्ट्रोक्स को यूज किया।
Only once did the terror return. When I was in the middle of the lake, I put my face under and saw nothing but bottomless water. तो जब वो ये टू माइल्स पूरा ट्रैवल कर रहे थे एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड तक, एक बार ये डर वापस उनके पास आया जब वो बिल्कुल बीच में आ गए थे पानी के। उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना फेस पूरा पानी के अंदर डाला और देखा क्या है, कुछ नहीं दिखा, सिर्फ उनको हर जगह पानी पानी एंड बॉटमलेस वाटर दिखा। बॉटमलेस यानी कि बहुत गहरा पानी, deep water दिखा, यानी उसकी कोई ज़मीन जो फ्लोर था पानी का वो नहीं दिख रहा था। The old sensation returned in miniature. Miniature का मतलब क्या होता है, स्मॉल साइज। तो ये जो पुरानी सेंसेशन, जो पुराना डर है, एक छोटे अमाउंट में कहीं ना कहीं उनके पास वापस आया। I laughed and said, well Mister Terror, what do you think you can do to me? तो उन्होंने जब वो डर आया तो उन्होंने बड़े आराम से डर को क्या बोला, क्या सामना किया डर को बोल के कि ओ मिस्टर टेरर, तुम मेरा क्या कर लोगे, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। It fled and I swam on. और जब उन्होंने ऐसा सोचा, ऐसा डर को बोलने की कोशिश की, तो जो डर डर था वो उड़ के चला गया और उन्होंने कंटिन्यूसली स्विम करना स्टार्ट किया। Yet I had residual doubts. लेकिन उनके मन में कुछ रेजिडुअल डाउट्स थे, यानी कुछ बचे कुछ डर के अब भी लक्षण अब भी थे। ये जो एक बार डर आया, ये एक बार भी डर क्यों आया, ये सोच रहे थे विलियम की, मतलब अब भी एक बार डर आया तो क्यों आया, अब भी तो मतलब कुछ ना कुछ मतलब डर बचा है मुझ में। At my first opportunity, I hurried west, went up to the Titan to Conrad Meadows, up the Conrad Creek Trail to Mead Glacier and camped in the high meadow by the side of Warm Lake. तो क्या हो रहा है यहाँ पे, जब वो स्विम कर रहे थे कहाँ पे, लेक में, तो उन्होंने क्या किया, वेस्ट डायरेक्शन की तरफ गए। ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट और वेस्ट। जब वो स्विमिंग स्विमिंग कर रहे थे तो स्विमिंग करते करते किस डायरेक्शन में गए, इस वेस्ट डायरेक्शन में गए। और वहां पे क्या था, Titan to Conrad Meadows. Meadows मतलब अ फील्ड ऑफ ग्रास, यानी बड़ी सी ग्रास का जो एक बड़ा जो एरिया होता है उसको आप मेडोज कहते हो। तो उन्होंने स्विम करते करते कहाँ पहुंचे, फाइनली किनारे पे पहुंच गए। और इस किनारे से क्या जुड़ा हुआ था, मेडोज, यानी कि बड़ी सी फील्ड जो कि घास, जो कि ग्रास से ढकी हुई है। ओके, वहां गए। Up in the Conrad Creek Trail to Mead Glacier and camped in the high meadow by the side of Warm Lake. तो वार्म लेक तक ये पहुंचे। अब नाम क्या है इसका, वार्म लेक, यानी गर्म वाटर। लेकिन ये क्या था, ये आइस, आइसी कोल्ड वाटर था, यानी बहुत खतरनाक ठंडा पानी था, क्योंकि एक मीड नाम के ग्लेशियर से जो पानी है वो पिघल के आता है। अब ग्लेशियर क्या होता है? ग्लेशियर वो पहाड़ होता है जो बर्फ से ढका होता है। तो उस बर्फ, जब ये ग्लेशियर की जो बर्फ है जब पिघलती थी तो वार्म लेक नाम के लेक में आता था पूरा पानी। तो नाम तो लेक था, वार्म लेक था कि गर्म पानी, लेकिन जो पानी था वो कम्प्लीटली बहुत ठंडा चिल्ड पानी था, क्योंकि ग्लेशियर में जो बर्फ़ ढकी हुई है उससे पानी पूरा पिघल के इस लेक में आता था। तो बताने कि वो जब वेस्ट की तरफ गए तो वो टाइटन मेडोज तक पहुंचे और वहां पे वो कहाँ गए? ग्लेशियर तक पहुंचे। कौन से ग्लेशियर? मियाड नाम के ग्लेशियर तक। और वहां पे उन्होंने कैंपिंग की, यानी कि अपना टेंट वगैरह लगा के बॉन फायर की, अपना एंजॉय किया। वहीं पर, वहीं पर ही रहे। कहाँ पे? वार्म लेक के साइड में। Okay, the next morning I stripped, dived into the lake and swam across the other shore and back, just as Doug Corcoran used to do. अगले दिन उन्होंने क्या किया? एक रात तो उन्होंने कैंपिंग करी, वहां पे रहे। अगले दिन स्ट्रिप्ड, उन्होंने अपने क्लोथ्स रिमूव करे, अपना स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहना और लेक में जंप किया, यानी कि डाइव मारी। ओके, और वो कहाँ तक गए? अदर शोर, एक वेस्ट किनारे से दूसरे किनारे तक गए, एक शोर से दूसरे शोर, एक किनारे से दूसरे किनारे तक पूरा स्विम करके गए और फिर वापस वेस्ट की तरफ आए। तो वेस्ट से इस तरफ गए और इस तरफ से वापस वेस्ट तक शोर तक आए। और ये उन्होंने किसकी तरह किया? एक फेमस अमेरिकन स्विमर डग कॉर्परॉन ऐसा किया करते थे। वो भी वार्म लेक में जाके एक वेस्ट से जाके ईस्ट और ईस्ट से वेस्ट स्विम करके आते जाते थे कंटिन्यूसली। तो जैसे डग कॉर्परॉन ये फेमस स्विमर करते थे, एग्जैक्टली इसी तरह यही चीज किसने फॉलो करी? विलियम ने भी फॉलो करी। I shouted with joy and Gilbert Peak returned the echo. और जैसे ही वो पूरा स्विम करके गए और वापस आए, उनको एक बार भी डर नहीं हुआ, ना एक बार भी डर लगा। और उन्होंने क्या किया? उन्होंने बहुत जोर से चीखा, शाउट किया चिल्ला के कि मैं स्विमिंग सीख गया, मेरे अंदर अब कोई डर खत्म नहीं है। और जब उन्होंने चीखा तो सामने गिलबर्ट पीक, एक माउंटेन था जिसका नाम था गिलबर्ट, वहां से आवाज गूंज के उन तक वापस आई। Okay, I had conquered my fear of water. उन्होंने बोला मैंने अपने पानी के डर को कॉन्कर कर लिया, यानी जीत लिया, अब मुझे कभी डर नहीं लगता। The experience had a deep meaning for me, as only those who have known stark terror and conquered it can appreciate. ये जो पूरी चीज़ थी, ये जो डर को जीतने वाली फीलिंग थी, ये बहुत मीनिंगफुल थी विलियम के लिए, क्योंकि जिसने इस खतरनाक डर को एक्सपीरियंस किया है, मौत को लिटरली एक्सपीरियंस किया है और मौत के आने वाले डर को एक्सपीरियंस किया है, ये जिसने एक्सपीरियंस किया ना वही विलियम के सिचुएशन को समझ सकता है, क्योंकि विलियम ने ये डर एक्सपीरियंस किया है।
In death there is peace, there is terror only in the fear of death, as Roosevelt knew when he said, all we have to fear is fear itself. Roosevelt कौन है? फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पहले कभी एक यू, अ, कभी एक प्रेसिडेंट रह चुके हैं जिनका नाम था रूजवेल्ट, जिनकी पिक्चर आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन्होंने कहा था all we have to fear is fear itself. हमको किससे डरना, डर को ख़त्म करना है, अपने डर को, जो मौत का आने वाला डर है। तो यहाँ पे विलियम कहते हैं कि डेथ में पीस है, यानी जब हमें डेथ आ जाती है तो हम बिल्कुल पीसफुल हो जाते हैं, बिल्कुल शांत हो जाते हैं, हमें किसी चीज़ की कोई फ़र्क नहीं होती ना, और हमारी डेथ अब आने वाली है, अब हमें पता है कि अब कोई ऑप्शन नहीं, तो जो भी डर होता है सब खत्म हो जाता है। लेकिन जब तक डेथ आई नहीं है तो हम क्या करते हैं, हम डरते रहते हैं कहीं डेथ ना आ जाए, कहीं डेथ ना आ जाए। तो ज़्यादा खतरनाक क्या है, डेथ या डेथ के पहले आने वाला डेथ का डर? वो तो बेसिकली यहाँ पे बोल रहे हैं कि इस फॉर्मर प्रेसिडेंट ने कहा है कि पीसफुल होती है हमारी डेथ, लेकिन डेथ का आने वाला जो डर होता है वो आपको पूरी ज़िंदगी डराता रहता है और आप अपनी लाइफ एंजॉय नहीं कर पाते हो। तो ही वांट्स कि हम डेथ के डर को ओवरकम करें, उससे जीत जाएंगे तो हम उसको कॉन्कर कर लेंगे और हम अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं बिना डरे। Before, because I had experienced both the sensation of dying and the terror that fear of it can produce, the will to live somehow grew in intensity. तो विलियम कहते हैं कि मैंने दोनों चीज़ एक्सपीरियंस की है, मैंने डेथ भी एक्सपीरियंस की है वो वाई एम सी ए के पूल में, और डेथ आने का जो डर है, यानी पूल में से बच के आने के बाहर, बच के जब मैं बाहर आ गया तो उसके बाद कंटिन्यूसली मुझे तीन चार साल में डर में ही रहा कि कहीं फिर से ना डूब जाऊँ, कहीं फिर से ना डूब जाऊँ। तो मेरे लिए ज़्यादा खतरनाक था वो डर, तीन चार साल का जो डर, जो बचपन से ही मुझे डर था पानी का, वो मेरे लिए ज़्यादा खतरनाक था अगर मैं कंपेयर करूँ एक्चुअली उस सिचुएशन से जब मैं मर रहा था पानी में। तो विलियम कहते हैं मैंने तो ये दोनों चीज़ें एक्सपीरियंस करी हुई हैं, तो जब मैं एक्सपीरियंस करके इस डर से बाहर निकला तो जीने की और चाहत मेरे अंदर इंटेंस हो गई, यानी कि और बढ़ गई कि अब तो मेरा डर खत्म, अब तो मैं और जीऊँगा अपनी लाइफ को और एंजॉय करूँगा। At last I felt released, free to walk the trails and climb the peaks, to brush aside fear. तो आखिरी में जब उनका पूरा डर खत्म हो गया था तो कैसा लग रहा था फीलिंग, कैसी फीलिंग आ रही थी विलियम को कि मैं रिलीज हो गया हूँ, यानी कि मैं बिल्कुल फ्री हो गया हूँ, अब कोई चीज़ नहीं जो मुझे डरा सकती है। अब मैं आराम से ट्रेल्स यानी बड़े-बड़े रास्तों पर अकेला चढ़ सकता हूँ, चल सकता हूँ अकेले, बड़े-बड़े पीक्स यानी बड़े-बड़े जो मेरे माउंटेन्स हैं उनको अकेला क्लाइंब कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे अब कोई डर नहीं, क्योंकि अगर मैं गिरूंगा भी तो मैं पानी में गिरूंगा और ऑलरेडी मुझे स्विमिंग आती है। एंड ब्रश असाइड फेयर, और धक्का करके मैंने साइड कर दिया पूरे डर को, क्योंकि अब मैं रिलीज हूँ, मैं फ्री हूँ, मुझे किसी चीज़ का कोई डर अब नहीं बचा अपनी लाइफ में।
So children, with this we come to an end of this chapter. I hope आपको चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने इस चैप्टर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, पार्ट वन एंड टू। मेरा पार्ट वन देखने के लिए आप कभी भी यूट्यूब पे जाकर हमारी वीडियोस को सर्च कर सकते हैं, और अगर आपको यूट्यूब पे हमारे वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो एक बहुत छोटा सा स्टेप है जो आपको फॉलो करना है। आपको कुछ नहीं करना, आपको गूगल पे जाना है और हमारी कंपनी का, हमारी जो वेबसाइट है उसका नाम आपको टाइप करना है जो कि है magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही आप टाइप करेंगे इस तरीके का कुछ पेज आपके सामने आ जाएगा, जहाँ पे सारा जो पोर्टल है, हमारा जो पेज है वेबसाइट का वो आ जाएगा। और यहाँ पे क्या मेंशन्ड है, सारी क्लासेस मेंशन्ड है, क्लास 11, 12, 10, 9, 8, 7 एटसेट्रा। तो अगर आपको फॉर एग्जाम्पल class 12th का आपको मान लीजिए या क्लास 11th का आपको कोई वीडियो देखना है तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जैसे मैंने क्लास 11th पे क्लिक किया तो क्लास 11th की सारी जितनी टीचर्स पढ़ाती हैं और जो जो सब्जेक्ट्स लेते हैं उनका यहाँ पे नाम आ गया। मान लीजिए आपको क्लास 11th का इंग्लिश देखना है जो कि मैं पढ़ाती हूँ, तो आप उस पर क्लिक करेंगे और जब आप क्लिक करेंगे तो पूरी लिस्ट आ जाएगी उन वीडियोस की, उन चैप्टर वाइज वीडियोस की जो मैंने पढ़ाई हुई है। फॉर एग्जाम्पल मुझे हॉर्नबिल बुक का चैप्टर 1 देखना है, the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन, तो मैंने इस पर क्लिक करा और जब मैं क्लिक करूंगी तो इस तरीके से जो वीडियो है आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा और आप इजीली आप मेरे वीडियोस को देख सकते हैं और अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर सकते हैं। अगर यूट्यूब पे ना मिले तो आप ये स्टेप ईजिली फॉलो कर सकते हैं। सो चिल्ड्रन, आई होप आपको चैप्टर भी समझ में आ गया होगा और ये भी समझ में आ गया होगा। अगर यूट्यूब पे वीडियोस ना मिले तो आपको गूगल से या हमारे पेज तक कैसे आपको वीडियोस मिल जाएंगी। सो चिल्ड्रन, आगे मैं पढ़ाने वाली हूँ उस चैप्टर की समरी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स, तो उसके लिए तब तक लिए stay tuned, bye bye and thank you.